जम्मू कश्मीर के कठवा में 8 साल की बच्ची के साथ सामूहिक दुशकर्म और हप्त्या के मामले में पठान कोट-कोट ने सुमबार को ग्राम प्रदान सांज इराम समेत 6 आरोपियों को दोशी ठहराया, जबकि एक आरोपी को भरी कर दिया, दोपहर को दोशीयों को सजा जा सकती है, क्राइम ब्रांच ने पिछले साल अप्रेल में सभी 8 आरोपियों के खिलाफ चार्टा शीट दाखिल की थी, इनमें से एक आरोपी नाबालिग है, उसका केस जम्मू कश्मीर हाई कोट में चल रहा है, फैसले के मद्दे नजर कठवा और पठान कोट में सुरक् जबकि सांज इराम के बेटे विशाल को भरी कर दिया, सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर केस पठान को ट्रांस अफहर हुआ, कठवा केस को साम्परदाइक रंग देने की कोशिश की गई थी, इसके बाद तकालीन महबूबा मुप्ती सरकार ने पैरवी के लिए सिख समदाय के दो वकील नियुक्त किये थे, वकीलों ने जम्मू कश्मीर के कोट में पुलिस को चार्ज शीट दाखिल करने से रोक दिया था, इसके बाद ही मामले ने तूल पकड़ा और सुप्रीम कोट ने मामले के सुनवाई पठान कोट की फास्ट रैक कोट ट्रांस अफहर करने का आदेश दिया था, बच्ची का क्शत विक्षत शव जंगल में मिला था, अलपसंख्यक बकरवाल समदाय की पीड़ित बच्ची कठवा जिले के रासना गाव में रहती थी, जनवरी 2018 हुमें अपहरन के बाद उसे गाउं के एक मंदिर में बंधग मना कर रखा गया, यहां क